जब से rahul gandhi की Bharat jodo nayay yatra उत्तर प्रदेश के अंदर पहुंची, लगातार rahul gandhi paper leak के ऊपर सवाल खड़े कर रहे थे कि ये उत्तर प्रदेश सरकार की विफलता है कि पेपर बार-बार लीक होता है। rahul gandhi ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार जानबूझ करके पेपर लीक करवाती है ताकि युवाओं को रोजगार न मिल सके। दोस्तों, आपको पता होगा अभी कुछ ही दिन पहले उत्तर प्रदेश के अंदर पेपर लीक का मामला सामने आया है। लगातार Bharat jodo nayay yatra के दरमियान से rahul gandhi सवाल पे सवाल खड़े कर रहे थे कि क्या वजह है कि उत्तर प्रदेश सरकार पेपर लीक करवा रही है और उत्तर प्रदेश में बार-बार पेपर लीक का मामला सामने क्यों आ रहा है। ये सवाल खड़े करना लगातार rahul gandhi का कहीं ना कहीं ये युवाओं के लिए बहुत बड़ी कामयाबी हुई। उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस का एग्जाम दोबारा होना है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ऐलान किया है कि 6 महीने के अंदर अंदर दोबारा पेपर कराया जाएगा और जो एग्जाम हुए हैं उसको रद्द कर दिया गया। ये कहीं ना कहीं rahul gandhi की Bharat jodo nayay yatra का बहुत बड़ा सफलता है दोस्तों। और वहीं पर आर ओ ए आर ओ का जो पेपर हुआ है उसको अब तक रद्द नहीं किया गया और उस पे कोई उत्तर प्रदेश सरकार का जवाब नहीं आया। और वहीं पे धरना प्रदर्शन युवा लगातार कर रहे हैं कि आर ओ ए आर ओ का पेपर भी दोबारा कराया जाए, इस एग्जाम को रद्द किया जाए। तो उत्तर प्रदेश सरकार दौड़ा दौड़ा करके उन युवाओं को जबरदस्त तरीके से पिटाई कर रही है, जबरदस्त तरीके से लाठी चार्ज कर रही है। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से इन युवाओं को दौड़ाया जा रहा है। कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश पुलिस को ट्रेनिंग दिया गया है कि कैसे दौड़ाना है। वैसे तो पुलिस ट्रेनिंग लेकर के ही आती है, लेकिन वो ट्रेनिंग ऐसे युवाओं पर दिखा रही है जो उत्तर प्रदेश के रीढ़ का हड्डी है। दोस्तों, बात यही नहीं है, एक तरफ युवा सड़कों पे आपको नजर आ रहा होगा, युवा अपनी मांग को लेकर के, अपनी नौकरी को लेकर के सड़कों पे है ताकि उसको रोजगार मिले। जो युवा 3 साल से ज्यादा तक मेहनत करता रहा ताकि हम अपने भविष्य बनाएंगे, हमें नौकरी मिलेगी, रोजगार मिलेगा, इससे हमारा और हमारे परिवार का पालन पोषण होगा, लेकिन तमाम उम्मीदों पे उत्तर प्रदेश सरकार पानी फेर करके और उत्तर प्रदेश को पुलिस और उत्तर प्रदेश की पुलिस को उनके पीछे लगा दी है ताकि किसी भी तरीके से ये सड़क पर कोई भी मांग न कर सके। दोस्तों, उनको दौड़ा दौड़ा करके जबरदस्त तरीके से पीटा गया।
और दूसरी तरफ किसान भी सड़कों पे हैं, किसान भी अपनी सड़कों पे मांग कर रहे हैं कि एमएसपी की गारंटी दी जाए, लेकिन सरकार एमएसपी के नाम लेने के तैयार नहीं और किसानों का नाम लेने के तैयार नहीं। ये दोनों जो एक तरफ युवा और एक तरफ किसान, ये दोनों देश की रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं, लेकिन दोनों ही सड़कों पे मौजूद हैं और पुलिस प्रशासन की लाठियां खा रहे हैं, आंसू गैस के गोले दागे जा रहे हैं। सोचिए हमारा देश कहां आ गया है। तो rahul gandhi युवाओं को इंसाफ दिलाने के लिए लगातार Bharat jodo nayay yatra से सवाल पे सवाल खड़े कर रहे हैं। किसानों के हित में rahul gandhi लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं। सरकार के ऊपर rahul gandhi आरोप पे आरोप लगा रहे हैं कि सरकार ऐसा करा रही है, सरकार अगर नहीं चाहती तो किसी भी सूरत में पेपर लीक नहीं हो सकता था, और अगर सरकार चाहती तो उन किसानों को एमएसपी की गारंटी दे देती, वो किसान घर वापस चले जाते। जभी तो rahul gandhi ने ऐलान किया है कि अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है, तो किसानों को एमएसपी की गारंटी दी जाएगी। दोस्तों सोचिए कि जब विपक्षी पार्टियां इस तरीके से ऐलान कर सकती हैं और एमएसपी की गारंटी की बात कर सकती हैं, तो जो सरकार 10 साल से केंद्र के अंदर मौजूद है वो सरकार भी एमएसपी की गारंटी दे सकती है, जबकि सरकार इससे पहले वादा किसानों से कर चुकी है। और किसान वही तो मांग रहा है जो सरकार से वादा हुआ है, जो सरकार ने किसानों से वादा किया है, किसान भी तो वही मांग रहे हैं। सरकार आज उन किसानों को लाठी चार्ज करने पर मजबूर क्यों है? क्यों लाठी चार्ज कर रही है? क्यों आंसू गैस के गोले दाग रहे हैं? क्यों, अ, छर्रे दागे जा रहे हैं? क्यों रबड़ गोली से उनको दागा जा रहा है? क्यों ड्रोन के जरिए आंसू गैस के गोले उन किसानों को दागे जा रहे हैं? जबकि उस मजमा में और उस मजलिस में पत्रकार भी आपको नजर आ रहे होंगे, प्रशासन के लोग और किसान भी नजर आ रहे होंगे, लेकिन किसी को कुछ नहीं देखा जा रहा है। बस गोले दागने हैं तो दागने हैं, यहां से लोगों को हटाने हैं तो हटाने हैं। सरकार इस वक्त इतनी विफल साबित हो रही है कि किसी भी सूरत से किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं।